वेल फ्रेंड्स वो जगह जहां पर शाइसरार साब ने एक मुर्द्य को जिन्दा किया था कैसे किया था क्यूं किया था और कहां पर किया था आज उस टापिक पर हम पूरी बात करने वाले हैं वेल वीडियो आगे स्टार्ट करते हैं मैं एर्शाद हमद और आप देख रहें अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए ताकि एक सी नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहें आप चलते हैं टापिक की और तो सबसे पहले बताना चाहूंगा कि शैसरार साब ने केसे मुर्द्य को कौन था वो जिसको जिन्दा उन्होंने क किया था तो जैसे पिसली वीडियो में भी आमने जिकर किया हुआ था तो चलो शाटली इस टाइब और करते हैं फ्रेंड्स यह उस वक्त की बात है जब शैसरार साब की एज लगबग छे से साथ साल की थी तो उनका एक फ्रेंड का जो रिलीजिस से बंड़त था पंड़त एक उनका फ्रेंड सास है मेच के थे दोनों तो रोज वो चोगान ग्रोंड में जो फैमस है किष्टवाड का चोगान ग्रोंड उसमें रोज वो गेम कहला करते थे कुछ हाली वर किष्टवी है कि लोकल जो लंगवेच है उसमें उसको हाली गेम बोलते है हाली तो वो गेम क चले गए गया मदूरी रह गई तो सुबह आपने टाइम पे जिस टाइम पे खेलने के लिए निकलते थे जाते थे तो उस टाइम पे सेम वो शाइगरण साब जा रहे हैं ग्रोंड में इंतजार कर रहे हैं लेकिन पढ़ने दड़का जों का दूस था वो वहां पे उस टाइम पर नहीं पहुंच रहे हैं काफी तर इंतजार करने के बाद जब उनने पदा करने के कोशिश की तो पदा चला कि उनकी डैथ हो गई है रात में उनकी डैथ हो चुकी है और उसको यहां से उनके अंतिम संसकार के लिए जिसका हम बोलते हैं तो यहां से ला रहे थे इसी रा सलाम कहीं बोलते हैं, सलाम कहीं, मतलब सलामी व्हञा ह 확진 साल्थ कई, कहीं बोलते हैं पत्तर को, तो, सलामी पत्तर इस जर्गां पे वह बचे तो इनका आवना हसा अधा Caleb और जो आगें बचुनों देख कि लेके जा रहे थे, क्योंकि इसके उपर मेरी बाजी है, मेरा करजा है, यह किसे जा सकता है। तो लोग सोचने लगे कि अब छोटा है, शाहिद इमोशनल होकी है, इसलिए बोल रहा है। तो लोग उन्हें रखा निचे, तो बोला ठीक है, देख लो। तो उन्होंने उनके हाथ में एक लकड़ी का डंडा जैसा था, जो आज भी शैसरार साब के और समवारक पे उनकी आखरी निशानियों के साथ दिखाया जाता है, वो डंडा जो लाठी थी, उससे उनको इशारा किया, इसे चोकर, कि उठ, और मेरी वो गेम पूरी करो, और मेर वो गेम खेलने लगी, जब वो गेम खेली, वो गेम पूरी की, उन्होंने चुकाई, उसके बाजी चुकाई, उनकी, तो वापस बोला ठीक है, आप जा, जहां के लिए आप निकले थे, तो आप जा सकते हैं, वो वापस लेटे और वापस, उसी तरिके से, फिर से, मुर्द लेकिन फिर चुटने भी लोग वहां पे उनके साथ थे, उन्होंने एक शर्त रखी, शासरा साथ के साथ, कि अगर आप इनको दुबारा जिन्दा करते हैं, तो हम आपके साथ कलमा पढ़ने के लिए तियार हो जाते हैं, तो उन्होंने बोला, यह ठीक है, अची बात है, त लड़का जो है, वह अपने घर चला गया, यह एक करिश्मा है, इस जेगा के साथ जुड़ा हुआ, देकि साथ में वहां पे दूसरा करिश्मा और हुआ है, कि जब उसी दिन जब शाहिसरार साथ वापस अपने घर चले गए, तो बड़े शाह साब खुश, उनके वलत साब जो शाफ रेदिदन बगदर रहमतुलारी, उनको पता चला कि इसने ऐसे ऐसे कारणामा किया है, तो उनसे नाराज हो गए, और उनको कहा कि यह अल्ला की हुकम से उसकी डियाथ चुगी थी, वो अल्ला की हुकम से हुई थी, तो आपने कैसे उसको जिन्दा किया, और अगर जाहिल हैं, अवेरनेस नहीं है, तो लोग आपको खुदा मानने लग जाएंगे, तो इसलिए ये करिश्मा आपको नहीं दिखाना चाहिए था, तो इसलिए आप चले चाहिए, आप उसको दुबारा से, बेचे हो, उसको मरना है, लिखा है, तो वो मरेगा, तो आप उसको मरता हूँ या मरने के लिए बोलता हूँ तो वो लोग एक तो मेरे commitment जुटा हो जाएगा दूसरा वो लोग भी अपने commitment से मुकर जाएगे तो ये अच्छी बात नहीं होगी मेरे लिए तो बड़ी शाह साब ने बोला कि ठीक है अगर आपक यही जिद है तो या तो वो जिन्दा रहेगा या आप रहेंगे फेशला आपके आतमे तो शाहसरा साब ने बोला ठीक है अब वो तो वहाँ पर तो मैंने commitment दे के आया हूँ सबको चार के आया हूँ तो आब वो तो जिन्दा रहेंगे तो मैं ही चला जाता हूँ अगर आपका ये फर्मान है एक हुकम है तो मैं आपको हुकम के पूरत ताबेदार हूँ और मैं ही इस दुनिया को रुखसत करता हूँ तो उन्होंने उनके साथ एक जाम का गिलास दिया कुछ लोगों का कहना है कि उन्दूर का गिलास दिया बड़े शाह साब ने, उनके वालत साब ने और उनने पिया और वो दुनिया को रुखसत कर गए अब उनकी आखरी आरामगा बनानी थी तो उसकी तियारी करने लगे शाह साब वगिरा तो उतने में कश्मीर के एक राजा थे उनको पता चला कि इसे इसे यहां पर आज वाक्य हुआ तो उन्होंने अपनी फोज भी और संदेश भीजा कि इनकी जो आखरी अरामगा बनेगी वो कि कश्मीर में बनेगी तो बड़े शाथ साथ के पास जब ये मेसेज पहुँचा तो उन्हें बोला ठीक है वो आए तो उनके आवाले किया पूरा सारा कुछ तवबूत सब कुछ पैक करके तो उनके आवाले किया कि ठीक है आपकी अगर ये मर्जियत हो जाए ले जाए इनको जब उन्होंने उठाय जहां पर आज शाथ साणाथ की जारत है वहां पर रहते थे वहां से जब जनाज मुआरक उठाया पर क्या हुआ कि जनाज मुआरक उनका बाहर होने लगा वजन बढ़ने लगा पहुँच थे पहुँचे तो उन्हें फोरसे रेस्ट करने का सोचा और कहा कि फोड़ी दिर नीचे रखते हैं, जिसे जनाज मुवारक नीचे रखा, ताउबूद नीचे रखा, तो कुछ दिर एस्ट करने के बाद उठाने लगे, तो वो उठने नहीं लगा, उठाते उठाते थक गए, पुरा सारे जोर लगाते गए, जितने भी लोग थे, जितने भी फोर्स थी, सार तो वो चलेगे, शाह साब के पास, कैसे इसे हुआ, आप तो ताबूद वहां से उठनी रहें, तो आप क्या करेंगे, तो शाह साब ने बोला कि अब उनकी मर्जी नहीं आया, वहां से आगे जाने की, तो उनको रहने दीजिए, वहीं पर रहने दीजिए आप, चोड़ दी अब अगर और कहूंगा, तो ये बहुत बड़ी जात्ती हो जाएगे इनके साथ, इसलिए अब उनकी मर्जी है, तो रहने दीजिए, जब तक वहां से लोग आये, तो देखा तो वहां पर जनाजी मुआरक कहीं भी नहीं था, यहीं पर जमीन के अंदर चलेगे, या आगे क कुछ पता नहीं चलने लगा, कोश लोग का कहना है कि तीन महीने के बाद लगपक, जहां पर आज शाहिसरार साब की जार शरीफ है, मजार शरीफ है, वहां पर उस ताइन पर सिर्फ जाडियां जाडियां थी, कोई बस्ती वस्ते जादा नहीं थी, तो वहां पर एक का हुआ था उस ताइम पर वेश से ही, उनका फ्रेज दिखने लगा था, इसलाम में दिखने लगा तो अबुशरीफ, लोग बिलकुल एरान हो गए, तो यह करिशमा देखकर तो तुरंत गए लोग, बड़े शाह साब को इतला की, उनको बोला कि ऐसे ऐसे वहां पर वाक्य हो रहा है, ऐसे ऐसे तो अबुशरीफ शाषरा साब का वापी मिला है, तो बड़े शाह साब ने कहा कि ठीक है, उनकी मर्जी वहीं पर रहने की है, इसलिए उनको वहीं पर रहने दीजिए, जब तो लोग वापस आये थे, शाह साब से मिलके, वापस आये थो देखा तो तो वहीं पर जमीन के अंदर खुद भुखुद चला गया था फिर वहीं पर उपर से जयारचरिफ बनाई और उसके बाद वहीं पर अताब से लेकर आज तक मौझूद है जयारचरिफ वही माने जाए तो फ्रेंट्स ये थे दो करामात शाहसरा सापकी जो इस जेगा के साथ जु कर लिजिए ताथ भी बैल आइकान भी देवा देजिए थाकि नेक्स्ट आनेवली वीडियो सबसे पहले आपको मिलें थैंक्यू